जी अस्सलाम वालेकुम everyone, this is me Mahzaib Khalid. I hope you are fine and doing well. आज की इस वीडियो में uh, हम डिस्कस करेंगे CSC scholarship की जब हम एप्लीकेशन फिल करते हैं पोर्टल पे uh, तो उन सारी चीज़ों को हम देखेंगे, डिस्कस करेंगे। uh, हमने CSC scholarship के हवाले से एक प्लेलिस्ट बना रखी है और उसमें हम बहुत सारी चीज़ें पहले डिस्कस भी कर चुके हैं। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो लिंक अवेलेबल है, वहाँ से अगर आपको किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन चाहिए तो वहाँ से आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। आज इस वीडियो में हम बेसिकली सिर्फ डिस्कस यही करेंगे कि किस तरह आपने सबसे पहले अगर आप न्यू यूज़र हैं, अगर आपका पहले अकाउंट यहाँ पे नहीं बना हुआ तो आपने किस तरह बनाना है, और उसके बाद हम पूरी एप्लीकेशन को फिल करेंगे अलॉन्ग विद डॉक्यूमेंट्स। उसके बाद जितनी भी क्यूरीज होंगी आई होप उसमें आपकी सारी ये सॉर्ट आउट हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रॉम द वेरी स्टार्ट आप यहाँ पे ये देख रहे हैं इनका मेन वेब पेज, इसका जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो की। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे इस मेन पेज पे ही डायरेक्ट होंगे। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि मेरा ये अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी है और चाइना में क्योंकि गूगल और क्रोम वगैरह इतना ज़्यादा एफिशिएंटली यूज़ नहीं होता, ज़्यादा ये जितनी भी अपनी साइट्स होती हैं वो इंटरनेट एक्सप्लोरर में ओपन ही करते हैं यहाँ पर। तो आप भी इनकी जितनी भी वेबसाइट्स हैं, चाहे वो यूनिवर्सिटी की है, चाहे वो CSC के scholarship के पोर्टल की है, ये जो भी है, आप अगर इंटरनेट एक्सप्लोरर में ओपन करेंगे तो मेरे ख्याल में आपको इतना ज़्यादा मसला नहीं आएगा। और दूसरा सबसे बड़ा एडवांटेज ये होगा कि आप यहाँ पे अगर कोई भी इनका पेज चाइनीज़ में है तो ईज़िली आप राइट क्लिक करके आप उस पेज को ट्रांसलेट टू इंग्लिश भी कर सकते हैं। तो मे बी वो क्रोम पे इतना ज़्यादा एफिशिएंटली वर्क ना करे, यहाँ पे ज़्यादा आपको ईजीनेस और आराम से आप यहाँ पे ट्रांसलेशन कर सकते हैं अपने पेज की, अगर वो आपको समझ नहीं आता। तो यहाँ पे जैसे ही आप डायरेक्ट होंगे इस पेज पे तो डेफिनेटली आप न्यू यूज़र होंगे, तो आपने सबसे पहले क्या करना है, अपने आप को रजिस्टर करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू यूज़र, तो आपने ये क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है। क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने सबसे पहले अपनी रजिस्ट्रेशन करनी है। यहाँ पे यूज़र नेम आप कोई भी यहाँ पे आप अपना पुट कर सकते हैं, इट्स अप टू यू। आप अपना नाम लिखते हैं, नाम के बाद आप कोई डिजिट लिखते हैं, तो आप कोई भी यहाँ पे अपना यूज़र नेम लिख सकते हैं, but it's up to you. और आपने इजी रखना है, इतना ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स नहीं रखना। Then you have to put your email. यहाँ पे आप अपने अपनी ईमेल जो है वो भी यहाँ पे आपने एंटर करनी है। ईमेल एंटर करने के बाद आपने यहाँ पे एक पासवर्ड आपने लिखना है। पासवर्ड भी इजी होना चाहिए, इतना भी डिफ़िकल्ट नहीं होना चाहिए। और उसके बाद आपने कंफर्म पासवर्ड करना है। देन वैलिडेशन कोड जैसे ही आप यहाँ पे पुट करेंगे तो आपने सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के बटन में क्लिक करेंगे तो आपको एक ईमेल आएगा ईमेल बॉक्स में। आपने वहाँ पे जाके क्या करना है, आपने अपना अकाउंट वहाँ पे क्लिक करके वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के बाद जैसे ही आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा then you have to move back और आपने यहाँ पे आना है। यहाँ पे आके आपने सिंपली उसको लॉगिन करना है, क्योंकि मैं ऑलरेडी अकाउंट बना चुका हूँ इस पर, तो इसलिए मैंने वो रजिस्टर में दोबारा नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे अकाउंट बनाया हुआ है तो आ, मैं दोबारा मुझे रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए मैं अपनी उसी अकाउंट के साथ ही लॉगिन हूँगा। अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये है कि login with email address, user name, login with C S C number. आपका इस ऑप्शन के साथ कोई लेना देना नहीं है, ये बात की चीज़ें होती हैं। जब आपकी scholarship लग जाती है तो आपको एक सी एस सी एप्लीकेशन, या जब आप फॉर एग्जांपल फॉर्म फिल कर लेते हैं, एप्लीकेशन सबमिट कराते हैं, तो आपको एक सी एस सी नंबर दिया जाता है, तो आप उससे भी लॉगिन हो सकते हैं। तो आपने इससे नहीं होना, आपने सिर्फ और सिर्फ अपनी ईमेल और जो भी आपका पासवर्ड है आपने वो, या जो भी यूज़र नेम है आपने वो यहाँ पे लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपने पासवर्ड लिखना है। यहाँ पे आपने जो ये इनका वैलिडेशन कोड है इसको आपने टाइप करना है। टाइप करने के बाद सिंपली आपने साइन इन के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक होंगे तो आप इनकी लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, आपने इन इंस्ट्रक्शंस को क्लियरली पढ़ लेना है एक दफ़ा। इंस्ट्रक्शंस को पढ़ने के बाद आप बहुत सारी चीज़ों को, अगर आपकी क्यूरीज होंगी scholarship की कैटेगरीज़ के हवाले से, तो वो आप यहाँ पे आपके अंडर जो भी क्यूरीज होंगी वो सॉर्ट आउट हो जाएंगी। यहाँ पे आपने पोर्टल फिल कैसे करना है वो भी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बताई गई हैं, आपने उसको भी देख लेना है। यहाँ पे देखें इनपुट डिटेल्स का पहले इन्होंने बताया कि पहले आपने इनपुट डिटेल्स करनी है, देन आपने अपना सिलेक्ट करेक्ट प्रोग्राम कैटेगरी, आपने अपनी scholarship की टाइप सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे एजेंसी नंबर का भी जिक्र किया गया, ये मैं आपको बाद में बताता हूँ। उसके बाद करेक्ट एजेंसी नंबर पुट करने के बाद आपकी जितनी भी uh, आपकी जो यूनिवर्सिटी की डिटेल है वो फैच हो जाएगी। देन आपने अपनी एप्लीकेशन की जो है इंफॉर्मेशन आपने पुट करनी है, फिर उसके बाद सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपने फॉर्म को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपकी जो भी आपने जो फॉर्म होगा वो आपने यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे डेफिनेटली आपने अपलोड करना होता है। तो ये छः सात स्टेप होते हैं और बड़े इजी हैं, इतने टफ नहीं है। हम ये सारी चीज़ें Step By Step देखेंगे तो आपको ईजीली आप समझ जाएंगे। तो यहाँ पे आपने ये हम होम के पेज पे थे, यहाँ पे आपने एप्लीकेशन ऑनलाइन के बटन पे क्लिक करना है। अच्छा, यहाँ पे आपको आप देख सकते हैं आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो अभी अनसबमिटेड है, ठीक है। आपने अभी क्योंकि एप्लीकेशन सबमिट नहीं की इसलिए अनसबमिटेड है। यहाँ पर आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने एडिट पर्सनल डिटेल्स पे आना है, यहाँ पे क्लिक करना है। जब ये आप कंप्लीट कर लेंगे देन आपके पास ये जो scholarship की कैटेगरीज हैं इनके जो ऑप्शंस हैं वो आपके पास अवेलेबल होंगे। जब तक आपकी पर्सनल डिटेल्स कंप्लीट नहीं होती तो आप नहीं जा सकते हैं यहाँ पे। आपने सबसे पहले क्या करना है, अपनी पर्सनल डिटेल्स को ऐड करना है। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं।
क्लिक करने के बाद आप एप्लीकेशन जो है वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे आपने इस इनपुट डिटेल्स को बहुत ही सोच समझ के साथ आपने फिल करना है। उसकी वजह यह है कि जो चीज़ें आप यहाँ पे ऐड करेंगे वही आपकी आपकी जो भी प्रोसेसिंग होगी उसमें वो चीज़ें यूटिलाइज होंगी। फॉर एग्ज़ाम्पल जो आप पासपोर्ट नंबर देंगे, जो आप पासपोर्ट की डिटेल्स देंगे, जो आप अपना नाम बताएंगे, वही चीज़ें आपकी, अगर आपका scholarship लग जाता है तो थ्रू आउट आपकी प्रोसेसिंग फर्दर जो भी चीज़ें होंगी वो उसी की बेस में ही होंगी। तो इसलिए आपने बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी, इस वीडियो को पहले कम्प्लीटली आपने अंडरस्टैंड करना है, देन आपने जो है वो जो भी आपका है उसको आपने डिटेल्स को ऐड करना है, ठीक है। यहाँ पे आपका जो है वो गिवन पासपोर्ट नेम, जो भी आपका नेम है वो आपने एंटर करना है, जो भी आपका पासपोर्ट पे सर नेम है वो आपने एंटर करना है, ठीक है। चाइनीज़ नेम इट्स ऑप्शनल, हो भी तो ठीक है, ना भी हो तो इट्स ओके, ठीक है। आप अपना चाइनीज़ नेम बना भी सकते हैं, गूगल से ट्रांसलेट कर लें सिंपली, बट ये मैंडेटरी नहीं है क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंडेटरी जहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट लिखा होगा, लिखा हुआ है, तो यहाँ पे नहीं है तो इसलिए आप इसको छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ जो है वो आपने इसको फिल करना है, जेंडर आपने अपना स्पेसिफाई करना है, मैरिटल स्टेटस जो भी है वो आपने डिफाइन करना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे ईमेल कर देते हैं, डेट ऑफ बर्थ भी ऐड कर लेंगे। Country of birth definitely Pakistan है, पाकिस्तान आप यहाँ पे लिखेंगे। पाकिस्तान के बाद सिटी ऑफ बर्थ, जो भी आपका सिटी है वो आपने यहाँ पे लिखना है, जिस सिटी में भी आप पैदा हुए हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे एक्स वाई ज़ी कर देता हूँ। रिलीजन आपने यहाँ पे देखना है जो भी आपका हो, और यहाँ पे हमारा रिलीजन इस्लाम है, जो भी आपके वो आप यहाँ पे लिखेंगे। नेशनैलिटी डेफिनेटली पाकिस्तानी। उसके बाद नेटिव लैंग्वेज हमारी क्या है, उर्दू है, ये आपने बता देना है। ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप नोट पढ़ भी सकते हैं। The passport information you have provided will be used for admission documents, please ensure the accuracy of the information, ठीक है। इधर आपने कोई मिस्टेक नहीं करनी, जो आपकी as it is spelling name है वो आपने uh, यहाँ पे लिखना है, ठीक है। पासपोर्ट नंबर आपने बिल्कुल देख के उसकी जो भी डिटेल्स हैं वो आपने ऐड करनी है। डेट ऑफ एक्सपायरेशन आपने यहाँ पे लिखनी है कि आपका पासपोर्ट जो है वो कब एक्सपायर हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका जो पहला सेक्शन होगा ये कंप्लीट हो जाएगा। देन यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सनल कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, ठीक है। यहाँ पे आपने पाकिस्तानी नंबर जो है वो आपने अपना ऐड कर देना, क्योंकि अभी आप चाइना में नहीं आए तो चाइनीज़ आपके पास सिम नहीं होगी, तो आपने अभी जो भी डिटेल ऐड करनी है वो पाकिस्तानी ऐड करनी है। अल्टरनेट ईमेल भी आप दे सकते हैं, अगर मिसाल के तौर पर अल्टरनेट ईमेल भी आप दे सकते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आपके पास है तो। वी चैट आपका अकाउंट है तो इट्स बेस्ट के आप यहाँ पे वी चैट आईडी भी टाइप कर लें। देन स्काइप नंबर है तो ठीक है, नहीं तो इट्स ओके।
यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने अपना एड्रेस डालना है जिधर आप रह रहे हैं। तो एड्रेस वो डालिएगा जहाँ पे आप रह रहे हैं, क्योंकि समटाइम आपके डॉक्यूमेंट्स भी आ कुछ भी हो सकता है, तो इस ये आपके लिए जो है इजी रहेगा। उसके बाद ये भी आपका सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। देन यहाँ पे emergency contact information, emergency contact information में आपने अपने भाई का जो भी आपके वालिद साहब, आपके सिस्टर्स, आपके ब्रदर्स, आपकी मदर जो भी है वो आपने यहाँ पे बताना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी ऑप्शन आपको सूटेबल लगे, जेंडर वगैरह जो भी है वो आपने ऐड करना है, उसका टेलीफोन नंबर, उसकी ही ईमेल और उसका ही एड्रेस आपने यहाँ पे सारी चीज़ें लिखनी है, ठीक है। और इस तरह जो है वो आपकी ये वाला जो सेक्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब हम चलते हैं जी। अच्छा, मैंने यहाँ पे अभी ये चीज़ें फिल नहीं की, लेकिन मैं ये इसको फिल करूँगा तभी मेरा जो फॉर्म है वो आगे जाएगा। तो ये मैं वीडियो लंबी हो जाएगी, मैं इसलिए ख़ुद फिल नहीं कर रहा, आपने ही, क्योंकि सारी चीज़ें मैंने आपको समझा दी हैं तो डेफिनेटली आप इसको ईज़िली ही कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ, हम जो है वो इस सेक्शन में अब जाते हैं। अच्छा, जैसे ही आप यहाँ पे अपनी डिटेल ऐड करेंगे तो वेरीफाई एंड सेव के बटन पे क्लिक करना है। मैंने चीज़ें इंफॉर्मेशन ऐड नहीं की, इसलिए मेरा जो फॉर्म है वो आगे प्रोसीड नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आपने क्योंकि आप अगर आप मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो करंट आपकी जो एजुकेशन होगी वो बैचलर्स होगा। अगर आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो करंट आपकी एजुकेशन जो होगी वो मास्टर्स होगी, ठीक है। तो आपने ये सिलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जांपल आप मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आप बैचलर डिग्री लिखेंगे। फील्ड ऑफ स्टडी जो भी है आपका, कंप्यूटर साइंस है, आपका केमिस्ट्री है, आपका बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, जो भी है वो आप लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। मैंडेटरी यहाँ पे वो आप यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद country of the institute, country आपने यहाँ पे बताना है, पाकिस्तान। इंस्टीट्यूट नेम आपने यहाँ पे अपने जो भी आपका इंस्टीट्यूट है वो आपने यहाँ पे लिखना है। फॉर एग्जांपल यूईटी लाहौर है, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद है, कोई भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट है उसका नाम आपने लिख देना है। नाम आपका बहुत लेंथी नहीं होना चाहिए, बस आपने शॉर्ट फॉर्म में लिख देना है। अच्छा, यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपने बतानी है। अगर तो आपका आ, आप बैचलर्स आपने किया है तो यहाँ पे आपने बैचलर्स लिखना है। अगर तो आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने यहाँ पे मास्टर्स लिखना है, ठीक है। अगर आपने एमएससी लिखी है तो आपने यहाँ क्या करना है, एमएससी लिख के साथ आपने ये भी मेंशन कर देना है कि सिक्सटीन ईयर्स, ठीक है, सॉरी यहाँ पे आपने लिख देना है सिक्सटीन ईयर्स, सिक्सटीन ईयर्स आप यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ईयर्स अटेंडेड, जिस तारीख से आपकी डिग्री स्टार्ट हुई है और जिस डेट पे वो ख़त्म हुई है वो आपने बताना है। इन सेक्शंस को आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने बताया कि फॉर एग्जांपल अगर आपकी बैचलर्स की आपने हाईएस्ट डाली है तो डेफिनेटली आपकी एफएससी की होगी यहाँ पे डिटेल, उसके बाद मैट्रिक की, बट ये मैंडेटरी नहीं है, ऑप्शनल है, इसको छोड़ दें, ठीक है। अगर आप फिल करना चाहते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं करना चाहते तो इट्स अप टू यू, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं जी एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री पे। एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री में ये चीज़ें मैंडेटरी हैं, ठीक है, आप इसको स्किप नहीं कर सकते। आपने अपनी लाइफ में अगर कोई भी इंटर्नशिप की है, कोई भी टीचर असिस्टेंट आप रहे हैं, कोई भी आपने वर्क किया है, कोई सोशल वर्क किया है, तो आप यहाँ पे लाजमी लिखें। एम्प्लॉयर आप मिसाल के तौर पर आप स्टूडेंट लिख दें, ठीक है। उसके बाद आप वर्क इंगेज्ड यहाँ पे टीचिंग लिख दें, यहाँ पे असिस्टेंटशिप लिख दें, कुछ भी लिख दें यहाँ पे, ठीक है। टाइटल एंड पोजीशन आप लिख दें। फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे इंटर्नशिप की है, इंटर्नशिप हम लिख देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख दें इंटर्नी, ठीक है। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट ड्यूरेशन आपने बतानी है कि कब से लेकर कब तक। जैसे ही आपकी ये सारी चीज़ें कंप्लीट होंगी, देन आपने वेरीफाई एंड सेव के बटन पे क्लिक करना है, तो आपकी जो डिटेल है वो इस सेक्शन की एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री वो भी कंप्लीट हो जाएगी। देन आपने आना है अदर कॉन्टैक्ट्स पे, ठीक है। अब यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन चाइना, ठीक है, कॉन्टैक्ट इन चाइना कोई ना कोई आई होप आपका यहाँ पे अगर कोई आपका जानने वाला है तो आप आ, उसकी भी डिटेल्स ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। आई होप होगा कोई ना कोई, ना भी हो तो आ, अगर प्रोफेसर विलिंग हो आपकी, आप उनसे कह सकते हैं कि मेरी डिटेल्स मैं आपकी यहाँ पे अपलोड करना चाहता हूँ, तो वो आप उनकी भी कर सकते हैं, लेकिन उनसे इजाज़त लेना ज़रूरी है, ठीक है। बाकी कोई ना कोई आपके जान पहचान वाले हैं तो आप उनसे भी राब्ता करें, उनसे कांटेक्ट ले लें और यहाँ पे उन चीज़ों को ऐड कर लें, ठीक है। उनका नाम, उसके बाद टेलीफोन नंबर, ईमेल उनकी, फैक्स अगर है तो वेल एंड गुड, उसके बाद एड्रेस हो गया उनका। देन फैमिली मेम्बर्स में आपने सबसे पहले spouse name, spouse age, spouse occupation नहीं है या है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। Father name, mother's name, father की एज, फादर्स का ऑक्यूपेशन कि वो क्या करते हैं, मदर्स एज, मदर मदर्स की जो ऑक्यूपेशन है वो आपने बताना है। देन आपने वेरीफाई एंड सेव के बटन पे क्लिक करना है। अब मैं यहाँ पे अपनी सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल ऐड करके उसके बाद आपको वेरीफाई एंड सेव पे क्लिक करके दिखाऊंगा। अच्छा, यहाँ पे आ, मैंने जितनी भी डिटेल थी वो मैंने ऐड कर ली है एज ए डमी आर्गूमेंट्स, तो आपने इसको बिल्कुल ठीक ठीक ही डालनी है, ठीक है। मैंने आपको स्टार्ट में भी बताया। यहाँ पे मैंने ये सेक्शन कंप्लीट कर लिया, मैंने वेरीफाई एंड सेव के बटन पे क्लिक किया है। देन मैंने यहाँ पे भी जो चीज़ें हैं वो मैंने ऐड कर ली हैं, तो इसके बाद मैंने वेरीफाई एंड सेव के बटन पे क्लिक कर लिया है। द लास्ट वन जो है वो मेरा ये अदर कॉन्टैक्ट्स पे है, तो इसको एंड सेव के बटन पे क्लिक कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने क्लिक करना है फिनिश के बटन पे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी जो कैटेगरीज़ की टाइप्स हैं वो यहाँ पे अपीयर हो चुकी हैं। आपने टाइप बी पे अप्लाई करना है तो आप टाइप बी पे क्लिक करेंगे। टाइप बी पे क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है जी, आपने simply add new application button पे क्लिक करना है, क्योंकि अभी आपने कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे नहीं आपने अप्लाई किया तो आपने यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। ये जो आपके सामने एक सेक्शन आया है language proficiency and study plan, ये सबसे ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है, सबसे ज़्यादा, क्योंकि इसमें आपने यूनिवर्सिटी अपनी बतानी होती है, अपनी लैंग्वेज की जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन है वो आपने बतानी होती है, और आपने अपने प्रोग्राम का बताना होता है कि आपने किस में अप्लाई करना है। तो इस सेक्शन को आपने बहुत ही समझदारी के साथ आपने इसको अप्लाई करना है, किसी किस्म की भी आपने इसमें मिस्टेक नहीं करनी। इसमें अगर आपकी मिस्टेक होगी तो वो क्लियरली रिजेक्शन होगा, ठीक है। एजेंसी नंबर क्या होता है पहले मैं आपको बता दूं। चाइना की जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं ऑलमोस्ट टू एटी, ठीक है, हर यूनिवर्सिटी को एक नंबर असाइन किया गया है, ठीक है। और एजेंसी नंबर जैसे ही आप यहाँ पे लिखते हैं तो उस यूनिवर्सिटी की जो डिटेल्स होती हैं वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे फेच कर ली जाती हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ, सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो उस तरह वो उनकी डिटेल्स यहाँ पे फिर मज़ीद जो भी उनके प्रोग्राम्स अवेलेबल होते हैं जिसमें वो C S C scholarship offer कर रहे होते हैं, आ, किस लैंग्वेज में कितने मेजर, इंग्लिश लैंग्वेज में कितने मेजर, चाइनीज़ में कितने मेजर, वो सारी चीज़ें डिटेल्स हम यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको मैं बताता हूँ कि आपने एजेंसी नंबर ढूंढना कैसे है, ठीक है। आपने क्या करना है, CSC scholarship या आपने यहाँ पे लिखना है Chinese universities agency numbers, okay. आपने जैसे ही क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद ये आपके सामने कोई भी पेज ओपन हो जाए, आपने क्या करना है, सिंपली उनकी वेबसाइट पे जाना है। ये चाइना एडमिशन्स की वेबसाइट पे चले जाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि ये ज़्यादा अथेंटिक होगी यहाँ पे इंफॉर्मेशन। तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे देख सकते हैं इनकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं टोटली जो रजिस्टर्ड हैं उनके जो एजेंसी नंबर्स हैं वो यहाँ पे आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो मैं फॉर एग्जांपल अपनी यूनिवर्सिटी का यहाँ पे देखना चाहता हूँ, तो ये मेरी यूनिवर्सिटी है East China University of Science and Technology, तो मैं इन्हीं की ही डिटेल्स पे अप्लाई करना चाहता हूँ। तो इनका एजेंसी नंबर मैंने यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे आऊँगा, यहाँ पे मैंने आके वो एजेंसी नंबर पुट कर देना है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो यूनिवर्सिटी की डिटेल है वो यहाँ पे आ चुकी है। फॉर एग्जांपल हम कोई और यूनिवर्सिटी देखना चाहते हैं, ये यूनिवर्सिटी, ठीक है। यहाँ पे मैं इनका नाम पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यूनिवर्सिटी आ चुकी है, ठीक है। तो इस तरह आपने क्या करना है, आपने यूनिवर्सिटीज़ के एजेंसी नंबर्स आपने निकालने हैं और यहाँ पे आपने पेस्ट कर देना। अच्छा, यहाँ पे एक आपके साथ जो है वो छोटा सा समटाइम एरर भी आता है, वो ये है कि आप यहाँ पे एजेंसी नंबर बिल्कुल ठीक ही डालते हैं लेकिन यहाँ पे एरर आ जाता है, फॉर एग्जांपल लाइक दिस, ठीक है। यहाँ पे तो मैंने यहाँ पे एक डिजिट रिमूव कर दिया, तो आपने क्या करना है, आपने सिंपली लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट करने के बाद ये रिफ़्रेश कर लें तो वो इस तरह उस प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारी यूनिवर्सिटी की जो डिटेल है वो आ चुकी है। यहाँ पे आपने देखना है चाइनीज़ प्रोफिशिएंसी। चाइनीज़ प्रोफिशिएंसी क्योंकि आप इंग्लिश में अप्लाई कर रहे हैं प्रोग्राम में, तो आपने यहाँ पे बता देना है कि पुअर है, ठीक है। इंग्लिश प्रोफिशिएंसी, भाई इंग्लिश आपकी ठीक है, गुड, एक्सीलेंट, इनके मुकाबले में आपकी जो इंग्लिश है वो हज़ार दर्जे बेहतर है, तो आपने एक्सीलेंट ही यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे वेदर होल्डिंग एच एस के सर्टिफिकेट और नॉट, ठीक है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे ये नो पे ऑलरेडी है, whether holding a certificate of English proficiency, तो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट जो है वो आपके पास आ, वैसे तो आपके पास होगा, लेकिन आ, आपका आपके पास जो आइट्स टोफिल वो हैं वो तो नहीं है, तो इसलिए आपने इसको भी नो कर देना है, ठीक है। इस तरह आपने अगर इस पर येस किया तो आपके लिए ये मैंडेटरी फील्ड्स हैं यहाँ आपको फिल करनी होंगी। तो आपके हम जब अप्लाई करेंगे उसके बाद हम डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेंगे, तो आपने इसको भी नो पे ही करना है, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि लास्ट टाइम जब हमने लास्ट सेक्शन में हमने देखा था कि हमने अपनी करंट एजुकेशन डाली थी, अगर हम पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हमने मास्टर्स की डाली थी, अगर हम मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हमने बैचलर्स की जो है वो डाली थी। अब यहाँ पे हम किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, हम मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो हमने क्या करना है एज ए मास्टर डिग्री, ठीक है। यहाँ पे आपने आना है, यहाँ पे आपने बताना है कि जी प्रेफर टीचिंग लैंग्वेज, डेफिनेटली आप इंग्लिश में अप्लाई कर रहे होंगे तो आपने इंग्लिश पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी जो मेजर्स हैं वो यहाँ पे आपके सामने शो हो चुके हैं, engineering, law, management and natural science. For example engineering पे मैं क्लिक करता हूँ तो इंजीनियरिंग में इनके जितने भी मेजर्स हैं वो यहाँ पे आपके सामने आ चुके हैं। मैं यहाँ पे कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हूँ तो मेरा मेजर यहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। अब ये जो आपका प्रोग्राम है वो उसकी जो ड्यूरेशन है वो ऑटोमेटिकली इन्होंने यहाँ पे बता दी है कि आपका फर्स्ट सितंबर, अगर इंशाल्लाह आपकी जब भी सिलेक्शन होगी तो फर्स्ट सितंबर 2024 से आपका इंटेक स्टार्ट होगा जब आप चाइना में आएंगे। उसके बाद 15 जुलाई 2027 तक, क्योंकि यहाँ पे थ्री इयर्स का कंप्यूटर साइंस का प्रोग्राम है, मैं खुद उसमें हूँ, तो आपकी जो डिग्री है वो थ्री इयर्स की यहाँ पे होगी। अब फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं किसी और मेजर में, केमिकल इंजीनियरिंग में आप जाना चाहते हैं, तो उनके भी ड्यूरेशन जो है वो ऑलमोस्ट थ्री है। अगर यहाँ पे हम मैनेजमेंट में जाना चाहते हैं तो मैनेजमेंट में इनमें।
तो मैनेजमेंट में इनकी जो है वो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है। अब बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे 2.5 इयर्स का है, तो यहाँ पे आप देखें सिक्स मंथ्स जो है वो लेस हो गए हैं। तो इस तरह आप अपने प्रोग्राम्स को देख सकते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं चाइनीज़ पे क्लिक करूँ तो चाइनीज़ में यहाँ पे आप देखें इनके ज़्यादा प्रोग्राम्स हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं education, engineering, law, literature, management, medicine, natural science and philosophy. तो आप अगर चाइनीज़ में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा आपको यहाँ पे प्रोग्राम्स ऑफ़र होंगे। अगर आप इंग्लिश में अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे तो प्रोग्राम्स जो है वो लिमिटेड हो जाएंगे। तो इस तरह इस चीज़ का आपने ख्याल करना है, ठीक है। हम यहाँ पे इंजीनियरिंग में अप्लाई कर रहे हैं और उसके बाद कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। आई होप आपको यहाँ पे जो भी कन्फ्यूजन्स होंगी वो आपकी क्लियर हो चुकी होंगी। इस तरह आपने बहुत ध्यान के साथ यहाँ पे अप्लाई अप्लाई करना है अपना मेजर वगैरह जो भी चीज़ें हैं। उसके बाद यहाँ पे एवर स्टडीड और वर्क इन चाइना, अगर आपने बैचलर्स किया हुआ यहाँ पे तो बिल्कुल येस कर दें और डिटेल्स एंटर कर दें। अगर नहीं किया हुआ तो आपने जो है वो इसको नो पे रहने दें। Ever studied in China under H CSC scholarship, तो आपने इसका भी देख लेना, अगर किया है तो आप अपने वो सारी ड्यूरेशंस जो भी हैं वो आपने एंटर कर देनी है। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट नो ही आप क्लिक करें क्योंकि आप न्यू एप्लीकेंट हैं। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, वेरीफाई एंड सेव करना है। जैसे ही आप वेरीफाई एंड सेव के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये वाला सेक्शन जो है वो आपकी डिटेल कंप्लीट हो जाएगी। अब आपने क्या करना है, अब आ रही आ गई है जी हमारे पास डॉक्यूमेंट्स की कि आपने डॉक्यूमेंट्स जो है वो किस तरह अपलोड करने हैं। अब यहाँ पे तकरीबन 15 डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो टोटल जो हैं यहाँ पे आपको शो हो रहे हैं। इनमें आपने ये देखना है कि कौन से डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो मैंडेटरी हैं, कौन से नहीं हैं, ठीक है। सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो ऑप्शनल होते हैं तो वो मैंडेटरी नहीं है। अब यहाँ पे ये चीज़ें जो हैं, ये जहाँ पे येस आपको नज़र आ रहा है वो आपके जो हैं वो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स हैं, जहाँ पे नो आ रहा है वो आपके मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं। अच्छा, यहाँ पे आ, हम जो है वो डॉक्यूमेंट्स भी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह आपने अपलोड करना है। जब हम यहाँ पे जो है वो डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने एक आईडी फ़ोटो जो है वो आपने अपलोड करनी है। अच्छा, इसमें आपको मैं बता दूं कि पासपोर्ट साइज़ आपकी पिक्चर होनी चाहिए, वाइट बैकग्राउंड हो तो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि ज़्यादा यहाँ पे इन्होंने इंस्ट्रक्शंस भी लिखी होती हैं। अपलोड के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये इंस्ट्रक्शंस आपने पढ़ लेनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जी आपका जो है वो इतना साइज़ होना चाहिए। यहाँ पे आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है, आपकी शायद पिक्चर अपलोड ना हो, ये साइज़ का डिफरेंस हो या जो एग्जैक्ट रेशो है उसका इशू होगा। तो कोशिश करना है आपने कि पासपोर्ट साइज़ पिक्चर ही हो और उसके बाद इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, फाइव फिफ्टी के बी से फाइव हंड्रेड के बी के दरमियान होनी चाहिए। जब मैंने लास्ट ईयर मैंने अप्लाई किया था तो मुझे बहुत मसला आया था। तो ये जो पिक्चर आप यहाँ पे अपलोड करेंगे वो आपने बहुत ही इन रिक्वायरमेंट्स को देख के आपने अपलोड करना है। तो यहाँ पे मैं अपनी कोई यहाँ पे पिक्चर अपलोड कर देता हूँ। ये हो गई पिक्चर, यहाँ पे हो गई, यहाँ पे हमारी पिक्चर अपलोड हो गई। अच्छा, इस सेक्शन पे आपने जो है वो मैं आपको बताता हूँ, आपने अगर तो आपके पास डिग्री भी है और ट्रांसक्रिप्ट भी है, तो आपने क्या करना है, दोनों को नोटराइज़ करवा देना है। नोटराइज़ का मैंने आपको तरीका बताया हुआ है कि आपने अपने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या जहाँ भी जाना है लॉयर्स के पास, उनके पास स्टैंप होती है वो करवा लेनी है। ट्रांसक्रिप्ट अगर आपके पास है तो आप उसको भी करवा लें, दोनों को अपलोड कर लें। अगर आपके पास अभी आप स्टडी कर रहे हैं, अभी आप एट्थ सेमेस्टर में हैं, ठीक है, तो आपने क्या करना है, आपने सेवन सेमेस्टर्स की जो आपके पास ट्रांसक्रिप्ट हो, उसके बाद होप सर्टिफिकेट जो है वो आपने दोनों नोटराइज़ करवा के होप सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना है और ट्रांसक्रिप्ट जो है वो यहाँ पे अपलोड कर देनी है, ठीक है। अगर आपके पास ट्रांसक्रिप्ट कंप्लीट है, आपके पास डिग्री नहीं है, तो यहाँ पे प्रोविजनल सर्टिफिकेट निकलवा के वो भी आपने अपलोड कर, कर देना है। आपने इस तरह आपकी जो भी चीज़ें होंगी वो साथ साथ कंप्लीट हो जाएंगी। अच्छा, ये चीज़ें हमारे पास हो गई। उसके बाद स्टडी प्लान, स्टडी प्लान भी आपके पास होना चाहिए। अच्छा, यहाँ पे एक आपको मैं बताता चलूँ, जब आपने वगैरह अपलोड करने हैं तो उसमें भी बहुत ख्याल रखना है। आपने एक फ़ोल्डर बना लेना है, फ़ोल्डर में आपने सारे डॉक्यूमेंट्स रख लेने हैं एडवांस ही, ठीक है, ताकि आपको आसानी हो और आप बिल्कुल विद इन नो टाइम आप सारी चीज़ें अपलोड कर लें। अच्छा, यहाँ पे रेफरेंस लेटर की बात आ गई है। रेफरेंस लेटर आप देख सकते हैं यहाँ पे एक और दो रेफरेंस लेटर यहाँ पे हमें चाहिए। बेहतर यही है कि आप जो है वो रेफरेंस लेटर बनवा लें, अपने पास रख लें और आप अपलोड करें। अगर तो नहीं है तो आप यहाँ पे ऐड प्रोवाइडर भी ऐड कर सकते हैं कि जी उनका नाम क्या है, रेफरेंस प्रोवाइडर, उनका गिवन नेम, टाइटल, उनके साथ आपका रिलेशनशिप क्या है, nationality and all that stuff, ठीक है। आपने अगर इस तरीके से अप्लाई करना है तो ऐसा रेफरेंस लेटर अपलोड करना है तो ये बहुत लंबा काम हो जाएगा, तो इसमें नहीं जाना आपने। ये एक सजेशन है, आपने सिंपली अपलोड कर देने हैं दोनों, ठीक है। यहाँ पे आपने आ, उसी तरह वही डॉक्यूमेंट मैं अभी अपलोड कर रहा हूँ, तो आपने तो खुद ही आ, अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। अच्छा, पासपोर्ट होम पेज, पासपोर्ट की जो पिक्चर है वो पीडीएफ में भी आपने उसकी फ्रंट पिक्चर एक ले लेनी है। अच्छा, फ्रंट में ये है कि एक साइड पे आपकी पिक्चर होगी तो कंप्लीट वो जो फर्स्ट पेज होता है आपने उसकी आपने पिक्चर लेनी है, बहुत ही क्लियर होनी चाहिए, सारी चीज़ें विजिबल हों, और उसके बाद उसकी पीडीएफ बना के वो आपने अपलोड कर देनी है। अच्छा, एक चीज़ का ख्याल रखिएगा, जब आप डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करें तो उनका नाम भी उस डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग ही रखिए, ठीक है। यहाँ पे फ़िज़िकल एग्जामिनेशन जो भी है हमारे पास, वो जो उसका भी मैंने आपको तरीका बताया, वो आपने फिल किया हुआ, उसकी आपने पिक्चर्स लेनी है। पिक्चर लेने के बाद पीडीएफ बनाएं, पीडीएफ बना के आप यहाँ पे अपलोड कर दें। उसके बाद अब आपके पास डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं जो कि मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। पेपर और आर्टिकल पब्लिश और टू बी पब्लिश्ड, अगर आपके पास पब्लिश आर्टिकल हैं, पेपर्स हैं, तो यहाँ पे वो भी आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे example of art and music work, अगर कोई भी स्टूडेंट जो आर्ट या इस तरह का जो भी उनकी फील्ड है उससे बिलोंग करते हैं तो वो ये चीज़ें अपलोड करें। अदर सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स में आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स जो है वो अपने मर्ज कर लेने हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पर आपने सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स में जी आपने एक्सेप्टेंस लेटर भी यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद आपने अपने सर्टिफिकेट्स भी डालने हैं। तो आपने क्या करना है, आपने सारे डॉक्यूमेंट्स को मर्ज करके एक पीडीएफ बना के यहाँ पे अपलोड कर देना है, क्योंकि हमारे पास जगह सिर्फ एक ही है, एक ही हम डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। तो आपने सारी चीज़ों को मर्ज कर लेना। मर्ज करने के लिए ऑनलाइन बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, आप वहाँ से भी उनको डाउनलोड मर्ज करके डाउनलोड कर सकते हैं। चाइनीज़ लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट तो हमारे पास नहीं है क्योंकि हम इंग्लिश लैंग्वेज प्रोग्राम में अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद हमारे पास इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट, इसका भी मैंने आपको तरीका बताया है कि किस तरह आपने बनवाना है, वीडियो इसकी कंप्लीट अवेलेबल है। इसको भी आपने कम्प्लीटली बनवा के इसको अपलोड करना है। फोर्टीन्थ जो है इसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन दे दूँ। कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जो आपको प्री एडमिशन लेटर ऑलरेडी दे देती हैं जब आप उनको ईमेल करते हैं, अप्लाई करते हैं, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जो आपकी जब कंप्लीट स्क्रूटनी करके डॉक्यूमेंट्स की आपको जो है वो जब आपका नेम लिस्ट में आ जाता है तो आपको वो प्री एडमिशन लेटर देते हैं। मेरा जब केस इस तरह था कि मैंने ड्यूरिंग सीएससी पे जब मैंने अप्लाई किया था, यूनिवर्सिटी पोर्टल्स पे अप्लाई करने से पहले, तो मेरे पास एक्सेप्टेंस प्री एडमिशन लेटर नहीं था। तो मेरा क्या हुआ था, मेरी जब नाम वगैरह लिस्ट में मुझे यूनिवर्सिटी की ईमेल आई थी कि आप जो है एज सुन एज पॉसिबल हम आपको प्री एडमिशन लेटर भेज रहे हैं ईमेल पे, आपने इसको क्या करना है, इसको डाउनलोड करके आपकी जो सबमिटेड सीएससी की एप्लीकेशन होगी वो रिवर्स कर दी थी उन्होंने खुद ही, और विड्रॉ करके मैंने यहाँ पे अपलोड कर लिया था। तो वो इस तरह एक्सेप्ट प्री एडमिशन लेटर के बारे में आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना कि मेरे पास ये लेटर है नहीं, तो इसका केस ये होता है, ठीक है। या तो वो आपको दे देते हैं अर्ली ऑन, नहीं तो आपको फाइनल करने के बाद वो आपको दे देंगे और आप अपलोड कर सकते हैं। आपके पास जो एप्लीकेशन है वो विड्रॉ का ऑप्शन दोबारा वो आपके लिए अवेलेबल कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो मैंडेटरी है वो ये है कि आपने पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट, जो उसके बारे में भी मैंने वीडियो बनाई है वो भी आपको मिल जाएगी, वो आपने अपलोड करना है। इस तरह आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं ये सारे जब अपलोड हो जाएंगे तो सिंपली आपने क्या करना है जी, आप सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगी। इसको आपने क्लियरली यहाँ पे पढ़ लेना है। यहाँ पे एक चीज़ आप देख लें कि within each enrollment year each applicant is apply is allowed submit no more than three applications including a maximum of two type A and one type B। आप टाइप बी पे सिर्फ एक एप्लीकेशन दे सकते हैं थ्रू यूनिवर्सिटी ट्रैक, और टाइप ए यानी कि आप एचईसी के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं तो आप दो एप्लीकेशन सबमिट करवा सकते हैं, ठीक है। इन सारी चीज़ों को आपने पढ़ लेना ताकि आपको समझ आ जाए। यहाँ पर आपने कंफर्म पे चेक करना है, चेक करने के बाद आपने इस क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन जो है सबमिट हो गई है। अब आपने क्या करना है, अब आपने इस तरह करना है कि आप इस एप्लीकेशन को विड्रॉ भी कर सकते हैं, आप इसको व्यू भी कर सकते हैं। व्यू में ये है कि आप अपनी इस एप्लीकेशन को देख सकते हैं कि आपने इसमें क्या-क्या चीज़ें ऐड की हैं, और उसके बाद आप यहाँ पे विड्रॉ के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप विड्रॉ भी कर सकते हैं। विड्रॉ जैसे करेंगे तो आपके पास दोबारा एडिट का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ से चीज़ें दोबारा एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है।
ये आपके सामने सारी चीज़ें आ चुकी हैं। तो इस तरह आपने जो है वो जितनी भी आपकी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी आपने जिस तरह अप्लाई करना है CSC Portal पे, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। एंड आई होप कि आपकी, आपको जो है वो सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। अच्छा, जब हम एप्लीकेशन जब हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के बाद जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ये आ जाएगा। इसको भी मैं यहाँ पे आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आपने वेरीफाई बटन पे क्लिक करना है, सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो दोबारा सेम ही चीज़ें आपके सामने, येस पे क्लिक करना है। अब आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे सबमिट हो चुकी है। अब आपने क्या करना है, अब आपने होम के बटन पे आना है, सॉरी एप्लीकेशन ऑनलाइन पे आना है। अब यहाँ पे आपके पास ये प्रिंट द एप्लीकेशन फॉर्म के आ चुके हैं, आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा और इस तरह जो है ये आपकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी। आपने इन चीज़ों को सारों को देख लेना है। यहाँ पे आई थिंक सो आपको यहाँ पे सिग्नेचर करने का भी ऑप्शन होगा, आई थिंक सो वो नहीं है। तो आपने क्या करना है, बस इसको डाउनलोड करना है और इसको डाउनलोड करने के बाद कम्प्लीटली पढ़ के आपने इसी फॉर्म को अपलोड करना होता है आ, उस पोर्टल पे यूनिवर्सिटी के। तो इस तरह ये सारी चीज़ें आपने करनी है। मेरे ख्याल में इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, बट वीडियो को पहले कम्प्लीटली देख लें और उसके बाद आप जो है वो इन चीज़ों को ईज़िली ग्रिप कर सकते हैं। आई होप चीज़ें आपके लिए बड़ी मैंने तो आसान तरीके से ही समझाई हैं। और चैनल पे नहीं हुए तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि उनका भी फ़ायदा हो जाए, क्योंकि हम ये एफ़र्ट कर रहे हैं तो सबके लिए चीज़ें जो हैं वो आसान हों। तो मेरे ख्याल में आपको अगर अगर आपको कोई भी इशू हो तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल कमेंट करें, मैं रिप्लाई कर देता हूँ। और आपकी जो भी क्यूरीज होंगी वो इंशाल्लाह हम सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। तो that was all about in this video. I hope you like it और शेयर करें दोस्तों के साथ। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।